जी हाँ, चार राशि के जातकों का शुरू हो गया है अच्छा समय, यानी कि चार राशि के जातकों की खत्म हो गई है साढ़े साती। जहां शनिदेव की पिछले लंबे समय से ग्यारह साल से इनको साढ़े साती सता रही थी, तो बस अब इनकी साढ़े साती का समापन हो गया है। तो चलिए आपको बताते हैं ग्यारह साल बाद इन राशि वाले लोगों की साढ़े साती समाप्त होकर अब इनका शुभ समय आ गया है। सात तारीख यानी कि आज के दिन से इन राशि वाले लोगों का शुभ समय शुरू हो गया है। जी हाँ, भगवान शनिदेव के साथ साथ देवों के देव महादेव यानी कि भोले भंडारी के भी इन राशि के जातकों पर कृपा दृष्टि बनी हुई है। हर काम इनका मुमकिन होगा और मार्च का ये पूरा महीना इन लोगों के लिए लकी साबित होने वाला है। ये आप बात लिख कर अपने पास रख लीजिए, क्योंकि ये चार राशि के जातक आपको बताते हैं कौन से हैं। ये चार राशि के जातक हैं मेष, मकर, सिंह और मीन राशि के जातक। करोड़ों का धन इनके पास आने वाला है, बड़ी लॉटरी इनकी लगने वाली है, लेकिन यहाँ पर इनको खास तौर पर अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए। और अगर बात करें मेष राशि के जातकों की, तो उनको तो अपनी राशि के मुताबिक अपनी सेहत का ध्यान विशेष तौर पर रखना चाहिए। बता दें, शनिदेव ने जितने आपको कष्ट दिए हैं उतनी ही दुगनी खुशी अब भगवान आपको देने वाले हैं। सालों बाद आपके घर में कोई बड़ी खुशखबरी आ सकती है जिससे पूरे घर का माहौल खुशनुमा हो जाएगा। शनिदेव अब आपके ऊपर मेहरबान है, आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा। अचानक से धन प्राप्त आपको हो सकता है, अचानक से खुशियां आपके दरवाजे पर दस्तक दे सकती हैं। जी आप सभी को बता दें, शुभ समय आपका शुरू हो चुका है, सारे कष्ट आपके यहाँ पर खत्म होते नजर आएंगे। तो अपने मार्च के महीने को और भी ज्यादा खुशनुमा बनाने के लिए ओम शन शनिश्चराय नमः का जाप करें, भगवान शनिदेव की उपासना करें, भोलेनाथ को जलाभिषेक करें, इससे आपको विशेष तौर पर फायदा जरूर होगा। next nine spiritual से इंदु की रिपोर्ट।